रूस और यूक्रेन की जंग और तेज होने की आशंका है। दरअसल अमेरिकी हाउस ने यूक्रेन के लिए वॉर फंडिंग को मंजूरी दे दी है। रिपब्लिकन पार्टी के दबदबे वाले हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने 95 अरब डॉलर के पैकेज को मंजूरी दे दी है। इसमें कुल 4 बिल शामिल हैं। हाउस ने पहले हिस्से को मंजूरी दी है। रिपब्लिकन नेताओं के विरोध की वजह से बिल पर वोटिंग नहीं हो पा रही थी। इस पैकेज में यूक्रेन और इसराइल के लिए फंडिंग, ताइवान और इंडो पैसिफिक में सहयोगियों की सुरक्षा और चीनी मोबाइल ऐप टिकटॉक पर बैन लगाने की चेतावनी को लेकर, जिस पर बैन की संभावनाओं के बीच फंड की व्यवस्था की गई है। बाइडेन प्रशासन की ओर से दिए जाने वाले अरबों डॉलर के पैकेज में से अकेले 61 अरब डॉलर यूक्रेन को दिया जाना है, जो रूस के साथ 2 सालों से जंग लड़ रहा है। पैकेज में अमेरिकी हथियारों, स्टॉक और सुविधाओं की भरपाई के लिए 23.2 अरब डॉलर का प्रावधान है, जबकि इलाके में वर्तमान अमेरिकी सैन्य अभियानों के लिए 11.3 अरब डॉलर शामिल है। इस पैकेज का लगभग 9.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर काफी योग्य लोन के रूप में दिया गया है। सहायता राशि को मंजूरी मिलने के बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने अमेरिका का आभार जताया है। बताया जाता है कि वॉर फंडिंग बिल पर वोटों की गिनती के दौरान कांग्रेस के सदस्यों ने खुशी मनाई। इतना ही नहीं, हाउस में यूक्रेनी झंडे भी लहराए गए, जिस पर हाउस स्पीकर माइक जॉनसन ने कड़ा ऐतराज जताकर सांसदों को शांत कराया। मालूम हो कि रिपब्लिकन नेता जॉनसन ने पिछले सेशन में इस कानून पर हाउस में रोक लगाई थी। रिपब्लिकन नेता रूस यूक्रेन युद्ध को लंबा खींचने का विरोध कर रहे थे, मगर बीते शनिवार को 311 बनाम 112 के अंतर से इस विवादित बिल को पास करा दिया गया। गौरतलब है कि पिछले कई महीनों से अमेरिका से मदद की आस लगाए यूक्रेन को रूस के खिलाफ युद्ध में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। खुद राष्ट्रपति जेलेंस्की ने कई बार पश्चिमी देशों से हथियारों समेत आर्थिक तौर पर मदद की अपील की। कीव को हाल के महीनों में गोला बारूद की कमी का सामना करना पड़ा। दरअसल अमेरिका समेत पश्चिमी देशों से हथियारों की खेप बाधित होने की वजह से यूक्रेन को कई युद्ध के मोर्चों पर हार का सामना करना पड़ रहा था। हाल ही में जेलेंस्की ने चेतावनी दी थी कि अगर कांग्रेस अतिरिक्त सहायता को मंजूरी देने में विफल रही तो यूक्रेन हार जाएगा। खुद अमेरिकी राष्ट्रपति ने युद्ध के मैदान में हार के लिए रिपब्लिकन सांसदों को दोषी ठहराया है। जो बाइडन ने कहा कि कांग्रेस की निष्क्रियता की वजह से ही रूसी सेनाओं को उल्लेखनीय लाभ पहुंचा है। वहीं इस पूरे मामले पर रूस की ओर से भी तीखी प्रतिक्रिया सामने आई। पूर्व रूसी राष्ट्रपति दिमित्री मेदवेदेव ने कहा कि यूक्रेन के लिए वॉर फंडिंग बिल रूस की कीव पर बढ़ती ताकत को कम नहीं कर सकता। अमेरिकियों का वोट केवल लड़ाई को लंबा खींचेगा और इस युद्ध के पीड़ितों की संख्या में इजाफा होगा। जाहिर तौर पर हम जीतेंगे, हम जीतेंगे, भले ही अमेरिका रक्षा उद्योग के गले में खूनी डॉलर बहाए जाएं। ताकत और सच्चाई हमारे पक्ष में है। रूसी सुरक्षा परिषद के उपाध्यक्ष दिमित्री मेदवेदेव ने अमेरिका की 21वीं सदी की बुराई का घृणित साम्राज्य करार दिया।